तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, स्वागत है आपका मेरे इस न्यू गेम प्ले वीडियो में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का एक टी ट्वेंटी बेहतरीन मैच। तो दोस्तों, यहाँ सिक्का उछाला गया और इंडिया ने टॉस जीता है और टॉस जीतकर इंडिया ने सबसे पहले चुनी है बॉलिंग। तो दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया टीम बल्लेबाजी करने आ चुकी है, डेविड वार्नर बैटिंग कर रहे हैं और बॉलिंग करने आए हैं चहल और ये पहला ओवर पहली गेंद गिराई जाएगी। तो दोस्तों रेगुलर पे बॉल कराएगी और ये बल्लेबाज ने बॉल मिस कर दी सेकंड गेंद और ये बड़े ही हल्के हाथों से डेविड वार्नर ने इसे खेल दिया चार रन के लिए बेहतरीन शॉट। दोस्तों डेविड वार्नर ने हल्के हाथों से गैप में चार रन के लिए खोल दिया और एक स्पेशल गेंद आई है और ये और एक और चार रन के लिए जाती हुई बेहतरीन शॉट। आपको पता है दोस्तों, जब डेविड वार्नर का बल्ला चलता है तो कोई स्पेशल गेम गुगली बुगली कुछ नहीं चलती, लेकिन इसी के बीच में एक और स्पेशल गेंद और फिर से गुगली का प्रयास किया जाएगा डेविड वार्नर को आउट करने के लिए और ये कराई गेंद और ये फिर से बहुत ही बढ़िया गैप में एक और चार रन के लिए। इसी के साथ दोस्तों डेविड वार्नर की हैट्रिक हुई पूरी, चार रन के लिए जाता हुआ बेहतरीन शॉट। तो दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के 12 रन हो चुके हैं, कोई विकेट नहीं है। फिंच बैटिंग कर रहे हैं इस समय और ये फिंच ने भी हल्के हाथों से शॉट को गैप में खेल दिया और एक और चार रन के लिए दोस्तों लगता है आज ऑस्ट्रेलिया की टीम सिर्फ चौके छक्कों में ही डील करने आई है। अभी तक एक भी रन इन्होंने भाग कर नहीं लिया, सोलह रन आए और सारे के सारे चौकों से ही आए हैं। और अगली गेंद और जडेजा इस समय बॉलिंग कर रहे हैं अपने पहले ओवर की तीसरी गेंद कराते हुए जडेजा और ये एक और गैप में बहुत ही बेहतरीन शॉट, चार रन के लिए जाता हुआ बेहतरीन शॉट, एक और चार रन दोस्तों। तो 20 रन दोस्तों ऑस्ट्रेलियाई टीम के हो चुके हैं बिना कोई विकेट गिरे। तो अब ये जडेजा ने कराई पैरों के अंदर गेंद और इसे भी बड़े ही बेहतरीन तरीके से फिंच ने खेल लिया और इसी के साथ फिंच ने भी चौकों की हैट्रिक पूरी कर ली। और इस समय इंडिया की टीम के ऊपर प्रेशर बढ़ता हुआ, क्योंकि 10 बॉलों पर 24 रन की पार्टनरशिप हो चुकी है और धड़ाधड़ ये पेल रहे हैं ऑस्ट्रेलिया बल्लेबाज इंडिया को। इस हिसाब से दोस्तों लगता है दो सौ ढाई सौ के करीब टारगेट उम्मीद करते हैं पहुंचेंगे, लेकिन देखते हैं कहां तक पहुंचती है ऑस्ट्रेलिया की टीम। और 105 रन पर तीन विकेट ऑस्ट्रेलिया के उड़ चुके हैं और ये कराई गेंद और कोई रन नहीं, एक डॉट बॉल। और लेफ्ट हैंड बैट्समैन अभी बैटिंग करते हुए मोहम्मद शमी गेंदबाजी करते हुए और ये कराई मोहम्मद शमी ने गेंद और ये कोई रन नहीं, वाइट बॉल का इशारा अंपायर की तरफ से और ये एक वाइट गेंद। इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया के हुए 106 रन पर तीन विकेट, पंद्रहवां ओवर दोस्तों अभी चलता हुआ, पंद्रहवें ओवर की दूसरी गेंद कराते हुए और ये बहुत ही बेहतरीन शॉट खेल दिया गैप में और ये चार रन के लिए एक और बेहतरीन शॉट, चार रन के लिए जाता हुआ एक और बेहतरीन शॉट। 110 रन दोस्तों ऑस्ट्रेलियाई टीम अभी तक बना चुकी है और मोहम्मद शमी फिर कराते हुए गेंद, फिर कराई गेंद और कोई रन नहीं।
और ये मोहम्मद शमी आते हुए विकेट लेने के आस से बॉलिंग कराते और ये मारा शॉट और ये कोई रन नहीं, एक और डॉट बॉल। तो ये अब अगली गेंद मोहम्मद शमी दो ओवर चार गेंदे दे के अभी तक उन्नीस रन दे चुके हैं ऑस्ट्रेलिया। और ये मारा एक और बेहतरीन शॉट ऑस्ट्रेलिया बल्लेबाज ने और इसी के साथ हुए ऑस्ट्रेलिया के 114 रन, एक और चार रन के लिए बेहतरीन शॉट। और ये दोस्तों कराई मोहम्मद शमी ने गेंद, तेईस रन दे चुके हैं पहले ही। और तो दोस्तों और ये एक और गैप में शॉट और ये डायरेक्ट हिट का चांस बन सकता है दोस्तों, पर कोई फ़ायदा नहीं दोस्तों, बल्लेबाज पहुंच चुके हैं अपनी क्रीज के अंदर। हार्दिक पांड्या दोस्तों गेंदबाजी कराने आ रहे हैं अब। और यहाँ पर अभी ये कॉम्प्लेन पीते हुए ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज। स्टेजिक टाइम आउट आया दोस्तों और ये स्टेजिक टाइम आउट निकला और बचे हैं अंतिम चार ओवर बचे हैं। पहली गेंद मोहम्मद शमी का बेहतरीन गेंद और ये बैट्समैन ने गैप में निकाला है। क्या ये चार रन होंगे कि नहीं होंगे? और ये फील्डर भागते हो दोस्तों, एक और चार रन हो चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के इस समय। 120 रन 121 रन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के इस समय हो चुके हैं। और मोहम्मद शमी एक और गेंद कराते हुए और ये कराई एक और गेंद और ये बेहतरीन शॉट और कोई रन नहीं। और ये क्या दोस्तों आउट प्लेयर यहाँ पर आउट हो चुके हैं, लेकिन अंपायर लग नहीं रहे कि अंपायर को लगता नहीं कि बॉल टच हुई है। तो अंपायर ने तो और यहाँ पर इंडियन बल्लेबाजों ने रिव्यू का फैसला लिया है कि नहीं लिया देखा जाएगा। तो दोस्तों रिव्यू का फैसला ले लिया है। तो यहाँ पर दोस्तों अंपायर ने रिव्यू लिया और अब देखा जाएगा दोस्तों इंडिया टीम ने रिव्यू लिया है और ये कराते हुए गेंदबाज गेंद और ये बैट्समैन ने मारा शॉट। यहाँ पर चेक किया जाएगा कि बॉल लगी है बैट पे कि नहीं लगी है अच्छी तरह। और दोस्तों इसे चेक किया गया है दोस्तों और ये अल्ट्रा एज यहाँ पर शो हुआ है दोस्तों, अल्ट्रा एज। तो दोस्तों और ये एक और विकेट ऑस्ट्रेलिया की। तो दोस्तों ये एक और विकेट ऑस्ट्रेलिया की इस समय और इसी के साथ दोस्तों वे ऑस्ट्रेलिया की चार विकेटें अब गिर चुकी है और न्यू बैट्समैन आए हैं क्रीज पे बैटिंग करने के लिए। और दोस्तों क्षमा चाहूँगा, चार नहीं पाँच विकेटें हो चुकी है। 121 रन पाँच विकेट हो चुकी है और ये कराई गेंद बनने गेंद और ये बैट्समैन ने मारा बेहतरीन शॉट। क्या लगता है दूसरे रन के लिए जाएंगे बल्लेबाज के नहीं? तो दोस्तों नहीं, दोस्तों इन्होंने एक ही रन लिया। तो ये ली दोस्तों ये बैट्समैन दूसरे बैट्समैन को पानी पिलाते हुए 122 रन पाँच विकेट के नुकसान पर ऑस्ट्रेलिया बल्लेबाजी करते हुए इस समय। और ये गैप में ढूंढ के एक और शॉट मारा है, पर सीधा फील्डर के हाथ में। तो यहाँ पर अभी एक रन से ही संतुष्ट रहना पड़ेगा बल्लेबाजों को। और मोहम्मद शमी आए हैं गेंदबाजी कराने के लिए और ये कराए और ये बेहतरीन शॉट दोस्तों एक और और इसी के साथ एक और चार रन। नहीं नहीं दोस्तों। तो दोस्तों इसी के साथ हुए ऑस्ट्रेलिया के 124 रन हो चुके हैं, सतारह ओवर हो चुके हैं, आखिरी गेंद बाकी है सतारहवें ओवर की। 19 गेंदों का मैच रह चुका है ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग का। और ये बहुत ही खुल के मारा शॉट को सीधा फील्डर के हाथ में और डायरेक्ट थ्रो दी है। क्या लगता है सिंगल से ही संतुष्ट रहना पड़ेगा बल्लेबाजों को। तो इसी के साथ दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम के रन रेट के 7.35 पर ओवर रन रेट चल रहा है। 125 रन इनके हो चुके हैं। तीन ओवर का तीन ओवर का मैच रह चुका है, तीन ओवर की मतलब बैटिंग रह चुकी है ऑस्ट्रेलिया की। तो दोस्तों अठारहवां ओवर, पहली गेंद जडेजा आया बॉलिंग पे और ये पहली ही गेंद नो बॉल हो चुकी है दोस्तों। तो और इसे भी बिल्कुल गैप में खेल दिया है। क्या लगता है चार रन? बिल्कुल दोस्तों, तो चार रन के लिए जाता हुआ बेहतरीन शॉट, एक नो बॉल चार रन एक्स्ट्रा। तो इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया टीम के पाँच रन और इसी के साथ एक फ्री हिट, 130 रन हो चुके हैं और एक फ्री हिट भी मिली है। क्या लगता है ऑस्ट्रेलिया बल्लेबाज पूरा फायदा उठाएंगे फ्री हिट का कि नहीं? और ये कराई गेंद और ये नहीं, बिल्कुल उठाया गया, उठा के तो नहीं मारा गया, लेकिन गैप के अंदर चार रन के लिए जरूर बल्लेबाज ने भेज दिया गेंद को। तो एक और चार रन के लिए बेहतरीन शॉट। इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया के वह दोस्तों एक सौ चौंतीस रन हो चुके हैं अब। जडेजा की दूसरी गेंद और ये भी हल्के हाथों से गैप में खेल दिए, सीधा फील्डर के हाथ में। तो ये डायरेक्ट थ्रो का इशारा, क्या लगता है बल्लेबाज जाएगा रन के लिए? नहीं दोस्तों, थ्रो तो बिल्कुल अच्छा गया लेकिन बल्लेबाज दूसरे रन के लिए गया ही नहीं। तो इसी के साथ अब ऑस्ट्रेलियाई टीम के 135 रन हो चुके हैं और ये मारा वाइट गेंद और ये जडेजा की एक वाइट गेंद, कोई रन नहीं, मतलब एक रन जो वाइट गेंद का, 136 रन हो चुके हैं इस समय। और ये कराई गेंद और ये गैप में खेला शॉट और ये फील्डर के हाथ में एक और, और ये दूसरे रन के लिए भी भाग चुके हैं। क्या लगता है आउट होगा? नहीं दोस्तों, दो रन हो चुके हैं और 138 रन हो चुके हैं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के। बहुत ही संभल संभल कर खेलती हुई ऑस्ट्रेलिया टीम बिल्कुल भी जोखिम नहीं ले रही है कि उठा के मारा जाए शॉट, ऐसा कुछ नहीं है। बड़े ही ध्यानपूर्वक खेलती हुई ऑस्ट्रेलिया की टीम इस समय।
और ये दूसरे रन के लिए फिर भाग गए और दो रन एक ओवर एक बार फिर से पूरे गए। लास्ट पंद्रह बॉलों पे ऑस्ट्रेलिया टीम ने पच्चीस रन बटोरे हैं, जिसमें इनके दो विकेट उड़े हैं। और ये एक फुल टॉस, और इसे फुल टॉस को बिल्कुल सही दिशा दिखाई है बल्लेबाज ने चार रन के लिए बेहतरीन शॉट जाता हुआ। और ये लीजिए दोस्तों, नो बॉल का इशारा अंपायर की तरफ से। पहले ही इस ओवर में एक नो बॉल करा चुके हैं, एक और नो बॉल, तो इन्हें पाँच पाँच रन फ्री में मिल रहे हैं रविंद्र जडेजा की गलती की वजह से। तो अभी तक चौंतीस रन दे चुके हैं जडेजा, अभी भी दो गेंदें शेष बाकी है। और ये कराई गेंद और ये सीधा फील्डर के हाथ में, तो ये हुई डॉट बॉल। लास्ट बारह बॉल पे उनतीस रन निकाल चुकी है ऑस्ट्रेलिया टीम, जिसमें सिर्फ इनका एक ही विकेट उड़ा है। और ये आखिरी गेंद और ये सीधा फील्डर के हाथ में। मेरे ख्याल से इस बॉल पे इन्होंने कोई भी रन नहीं लिया। मुझे लगता है ऑस्ट्रेलिया टीम सोच रही है इनके बहुत रन हो चुके हैं, तो इन्होंने भागना भागना ठीक नहीं समझा। तो 18 ओवर 145 रन ऑस्ट्रेलियाई टीम के हो चुके हैं इस समय। और ये पहली गेंद चहल आई है गेंदबाजी कराने के लिए, और ये बहुत ही बढ़िया शॉट पर फील्डर के हाथ में। एक रन से संतुष्ट रहना पड़ेगा बल्लेबाजों को। इसी के साथ वो ऑस्ट्रेलिया के 146 रन पाँच विकेट के नुकसान पर। और ये दूसरी गेंद और ये इसे खेल दिया है स्ट्रेट फॉरवर्ड, और ये बेहतरीन चार रन के लिए जाता हुआ शॉट, गैप में ढूंढ के मारा है बिल्कुल स्ट्रेट में, चार रन के लिए बेहतरीन शॉट जाता हुआ। और इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया के डेढ़ सौ रन पूरे हो चुके हैं। और ये तीसरी गेंद उन्नीसवें ओवर की, और डॉट बॉल, कोई रन नहीं, नौ गेंदें शेष रह चुकी है। कितने रन तक बटोर लेगी ऑस्ट्रेलिया टीम दोस्तों, गेस करके देखिए, दस बीस तीस कितने रन तक बना पाएगी ऑस्ट्रेलिया टीम। और ये चौथी गेंद कराते हुए, और ये गई फील्डर के हाथ पे। क्या दूसरे रन के लिए जाएंगे? मुझे तो लगता है दोस्तों ये एक भी रन के लिए नहीं गए। और यहाँ पर बैठ के मैच देखते हुए इंडियन प्लेयर, और डॉट बॉल, कोई रन नहीं लिया। लगता है ऑस्ट्रेलिया टीम भाग भाग कर थक चुके हैं, तो इसलिए उन्होंने रन लेना अच्छा नहीं समझा, इसलिए उन्होंने बॉल को डॉट कर दिया। तो अब दौड़े डेढ़ सौ रन हो चुके हैं और ये कराई गेंद और ये दूसरे रन के लिए भाग लिया। क्या लगता है आउट होगा? बिल्कुल होगा दोस्तों। और ये वजह है डायरेक्ट थ्रो, इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया का एक और बेहतरीन विकेट और ये हुए रन आउट। कैरी जाते हुए वापस और पंद्रह रन बना के और न्यू प्लेयर्स आ चुके हैं बैटिंग करने के लिए। ग्यारह मैच खेले इन्होंने, छः इनिंग। इससे पहले मैं कुछ पढ़ता दोस्तों, वो चीज़ चली गई। एक सौ इक्यावन रन हो चुके हैं दोस्तों और ये कराई गेंद और कोई रन नहीं।
लास्ट ओवर पड़ा है और बॉलिंग कराने आ रहे हैं बुमराह। और पूरा फ़ील्ड सेटअप कर दिया गया लास्ट ओवर में। उम्मीद रखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा विकेटें ली जाए, ज़्यादा से ज़्यादा रन रोके जाए, ना दिए जाए, क्योंकि पहले ही डेढ़ सौ run Australia team score board पर टांग चुकी है। और ये पहली गेंद और ये बेहतरीन शॉट। लेकिन एक रन से ही मेरे ख्याल से ऑस्ट्रेलिया टीम को संतुष्ट रहना पड़ेगा, क्योंकि बॉल गई सीधा फील्डर के हाथ में, लेकिन फिर भी दूसरे रन के लिए भाग गए और दो रन पूरे हो चुके हैं दोस्तों। डायरेक्ट थ्रो बेशक बजी है, लेकिन फील्डर अपनी क्रीज में पहुँच चुका है। तो पहली गेंद पर दो रन। इसके साथ हुए दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के एक सौ तिरपन रन, छः विकेट, पाँच गेंदें रह चुकी है शेष ऑस्ट्रेलिया टीम के पास। और ये दूसरी गेंद को खेल दिया है गैप में। क्या लगता है चार रन होंगे या रोक लिया जाएगा? शॉट इतना तेज है, लेकिन शॉट इतना तेज है दोस्तों कि फील्डर नहीं रोक पाएगा। तो ये गए चार रन के लिए बेहतरीन शॉट। तो दो गेंदे, छः रन, एक सौ सत्तावन रन पर छः विकेट हो चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के। और ये कराएगी तीसरी गेंद कराई और ये मारा फिर से गैप में शॉट। नहीं दोस्तों, इस बार फील्डर के हाथ में, और मुझे लगता है इस बार इन्होंने रन भी नहीं भागा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया टीम बीच में भाग भाग के थक जाती है तो फिर रन नहीं लेती है कई बार ये। तो तीन गेंदें हो चुकी है, एक सौ सत्तावन रन हो चुके हैं, तो तीन गेंदें रह गई। और ये अब चौथी गेंद बुमराह की, और ये कराई गेंद और ये खेल दिया है सीधा फिर से गैप में दोस्तों, एक और चार रन के लिए जाता हुआ बेहतरीन शॉट। इसी के साथ एक सौ इकसठ रन हो चुके हैं ऑस्ट्रेलिया टीम के। एक सौ इकसठ रन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने बना लिए हैं छः विकेट के नुकसान पर। चार गेंदें हो चुकी है, दो गेंदें शेष रहेगी और पांचवी गेंद और ये और डॉट बॉल, कोई रन नहीं दोस्तों। 360 डिग्री एंगल पे खेलने जा रहे थे लेकिन कोई रन नहीं मिला। और आखिरी गेंद बची है और ये मारा है उठा का बल्ला और सीधा फील्डर के हाथ में, और इन्होंने कोई रन नहीं लिया दोस्तों, क्योंकि विकेट बचाना ज़्यादा ज़रूरी लगा ऑस्ट्रेलिया टीम को, तो इन्होंने कोई भी रन नहीं भागे। तो इसी के साथ अब इंडिया की टीम को एक सौ बासठ रन का लक्ष्य मिला है, जो कि अब इंडिया को चेस करना है। बारह रन इन्होंने एक्स्ट्रा में दिए हैं। और ये आ जाता है दोस्तों स्कोर बोर्ड। स्टीव स्मिथ ने मारे तरतालीस रन और अब बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा और शिखर धवन। तो न्यू बल्लेबाज हाँ मतलब बैट इंडियन बैट्समैन क्रीज पर आ चुके हैं बैटिंग करने के लिए। और रोहित शर्मा एक साइड से, दूसरी साइड से शिखर धवन। तो देखते हैं दोस्तों ये मैच आसानी से जीत पाते हैं जब संघर्ष होगा, किस तरह ये मैच होगा, तो इसके लिए बने रहिए। बाकी दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना, अपने यारों दोस्तों में शेयर कर देना, नीचे कुछ कमेंट बॉक्स में कुछ कमेंट करना चाहो तो कमेंट भी कर देना। तो दोस्तों इसी के साथ इंडिया की टीम ने अपना खाता खोल लिया है। पहली गेंद दो रन हो चुके हैं विकेट नहीं, बिल्कुल नहीं। दोस्तों, क्रीज के अंदर बल्लेबाज पहुँच चुका है। तो पहली गेंद पर दो रन, शिखर धवन बैटिंग करते हुए और विकेटों से हट के मुझे लगता है हिटिंग के लिए जाएँगे। और ये मारा उठा के शॉट और बॉल दूर रह गई और ये वाइट गेंद। फ्री के एक रन मिल चुका है दोस्तों। इसी के साथ हुए इंडिया के तीन रन, कोई विकेट नहीं, शिखर धवन बैटिंग करते हुए अभी। और ये कराई ऑस्ट्रेलिया गेंदबाज ने गेंद और इसे खेल दिया सीधा फील्डर के हाथ में और इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया का एक और रन। तो दोस्तों अब आया है रोहित शर्मा बैटिंग करने और ये कराई गेंद और ये उठा के मारा है सीधा फील्डर के हाथ में और इसी के साथ इंडिया का पहला विकेट गिरता हुआ रोहित शर्मा ज़ीरो रन पर जाते हुए पहली गेंद पर उठा के खेलना चाहते थे और खेला भी और सीधा खेला, लेकिन फील्डर के हाथ में। तो ज़ीरो रन से ही रोहित शर्मा को संतुष्ट रहना पड़ेगा। तो रोहित शर्मा गए वापस। तो दोस्तों अब आए हैं विराट कोहली बैटिंग करने के लिए। चार रन पर पहला विकेट इंडिया का गिर चुका है और यहाँ पर फील्ड सेट करते हुए बीच में ऑस्ट्रेलिया विकेट कीपर। तो नौ रन हो चुके हैं दोस्तों इंडिया के एक विकेट के नुकसान पर विराट कोहली बैटिंग करते और ये कई गेंद और कोहली ने उठा के मारा है शॉट सीधा गैप में। चार रन के लिए बेहतरीन शॉट। इसी के साथ हुए इंडिया के तेरह रन। काफ़ी संभल संभल कर खेलने की ज़रूरत है इस समय जो है इंडिया की टीम को एक पार्टनरशिप की ज़रूरत है, ताकि क्योंकि रन और लो दोस्तों हम पार्टनरशिप की बात कर रहे थे और शिखर धवन यहाँ से चलते बने और ये हुए क्लीन बॉल। शाहरुख खान ने चित कर दिया दोस्तों, शिखर धवन को बॉल दिखाई नहीं गई और सीधा विकेट पे बजी। तो उन्नीस रन पर तीन विकेट और, और बिल्कुल दोस्तों उन्नीस में तीन मैंने बोला ही था और इसी के साथ तीसरा विकेट भी चलेगा साथ में। एक और विकेट हो चुका है दोस्तों, विराट कोहली भी जाते हुए और तीनों जो खतरनाक बल्लेबाज थे इंडिया के वो तीनों के तीनों वापस पवेलियन पहुंच गए हैं। और इंडिया के हो चुके हैं बीस रन पे तीन विकेट चार ओवर पूरी बैकफुट पे पहुंची। और दोस्तों इसी के साथ एक और विकेट, के एल राहुल भी आउट और सारा का सारा पलड़ा मैच इंडिया ऑस्ट्रेलिया की तरफ गिरता हुआ। तो दोस्तों इंडिया लग नहीं रही है जैसे मैच में बनी हुई है। बत्तीस रन पर चार विकेट हो चुके हैं इंडिया के इस समय और सतासी गेंदों पे अभी भी इन्हें एक सौ तीस रन चाहिए, तो एक पार्टनरशिप की ज़रूरत पड़ेगी। और एक ये नो बॉल फ्री हिट का फ्री हिट का इशारा अंपायर की तरफ से। चौंतीस रन पर चार विकेटें दोस्तों उड़ चुकी है। रन रिक्वायर और ये कराई गेंद और इसे हल्के हाथों से रविंद्र जडेजा ने खेल दिया है। और ये क्या, ओ मुझे लगता है दोस्तों, और ये लीजिए दोस्तों, अभी हम बात ही कर रहे थे कि पार्टनरशिप की ज़रूरत है, लेकिन ये क्या इसी के साथ एक और रन, एक रन आउट और रविंद्र जडेजा भी जाते हुए और इस समय पूरा का पूरा मैच ऑस्ट्रेलिया के हिस्से में आता हुआ।
पाँच विकेटें आधी टीम वापस पवेलियन पहुँच चुकी है और ये कराई गेंद, मुझे लगता है ये भी आउट लग रहा है दोस्तों। एलबीडब्ल्यू क्या लगता है रिव्यू के लिए जाएँगे दोस्तों? बिल्कुल जाएँगे। दो दो रिव्यू पड़े हैं, किस काम आएँगे? तो बल्लेबाजों ने सोच लिया कि रिव्यू ले लिया जाए। तो यहाँ पर इन्होंने लिया रिव्यू, अंपायर ने भेज दिया थर्ड अंपायर की तरफ। अब चेक किया जाएगा क्या ये आउट है कि नहीं है। तो दोस्तों ये कराई गेंदबाज ने गेंद और ये जाती हुई गेंद, pitching umpire called impact inland wicket hitting original decision out है दोस्तों। और मुझे लगता है प्लेयर को जाना पड़ेगा वापस। और बिल्कुल सही दोस्तों, कलिया उठते हुए इसी के साथ इंडिया को एक और झटका लगता है। हार्दिक पांड्या भी चले गए, भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी बैटिंग करने आए हैं दोस्तों इस समय। तो दोस्तों मोहम्मद शमी आ चुके हैं बैटिंग के लिए और अय्यर एक साइड से संभाल कर खेलते हुए काफ़ी दोस्तों पार्टनरशिप की जरूरत पड़ेगी, इन्हें काफ़ी संभाल संभाल कर खेलना होगा। और ये अय्यर ने उठा के मारा है शॉट। तो दोस्तों इस मैच का पहला सिक्स जब हमें देखने को मिल रहा है जब इंडिया की छः विकेटें उड़ चुकी है, तो अय्यर के हाथों से दिखा पहला शॉट, चौंसठ रन छः विकेटें और ये मोहम्मद शमी ने उठा के खेला है। दोस्तों ये बहुत जोखिम भरा शॉट खेला है मोहम्मद शमी ने। इस समय चाहिए तो ये था कि संभल कर खेलते, अय्यर को बैटिंग के लिए भेजते आगे, लेकिन मोहम्मद शमी ने खुद ही शॉट उठा के वो सीधा दे दिया फील्डर के हाथ में। तो यहाँ पर इंडिया के हो चुके हैं सात विकेट। और ये क्या बात है दोस्तों, उठा के खेला शॉट, लेकिन दो रन से संतुष्ट रहना पड़ेगा बल्लेबाज को, क्योंकि बॉल गई है सीधा गेंदबाज के फील्डर के हाथ में। तो इसी के साथ दोस्तों इंडिया टीम के स्कोर बोर्ड पे हो चुके हैं इस समय छियासठ रन सात विकेटों के नुकसान पर। अय्यर एक आखिरी उम्मीद दिखाई दे रही है इंडिया की टीम को इस समय। रन भी दोस्तों बहुत बड़े हैं, विकेटें भी नहीं है और संभल कर भी खेलना होगा। तो दोस्तों इस समय जरूरत होगी अय्यर के साथ कोई गेंदबाज भी टिक कर खेले, तभी ये मैच इंडिया की टीम जीत सकती है। तो काफ़ी हद तक ये वैसे ये मैच दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के पालने में जाता हुआ और ये खेल दिया आराम से हल्के हाथों से एक रन के लिए, लेकिन दूसरे रन के लिए भी भाग चुके हैं। तो यहाँ पर वो बहत्तर रन हो चुके हैं इंडिया के टीम पे और ये अय्यर ने उठा के मारा शॉट। और ये क्या दोस्तों, अय्यर एक आखिरी उम्मीद दिखाई दे रही थी इंडिया की टीम को और यहाँ पर अय्यर भी चलते बने। और दोस्तों अब इस समय बहुत अगर हम अगर हम कैलकुलेशन करें तो 90 परसेंट मैच ऑस्ट्रेलिया के हिस्से में चलेगा, सिर्फ दस परसेंट की उम्मीद रह गई है इंडिया की टीम में। तो दोस्तों चहल आया है बैटिंग करने के लिए और ये गैप में खेल दिया चहल ने पहली गेंद पर आते ही अपना खाता दोस्तों चार रन के साथ खोलते हुए। और ये हुए दोस्तों चार रन के लिए बेहतरीन शॉट। छिहत्तर रन दोस्तों इंडिया की टीम के हो चुके हैं, दो ही विकेटें शेष रह गई है। अगर ऑस्ट्रेलिया को मैच जीतना तो दो विकेटें चाहिए, अगर इंडिया को मैच जीतना तो इन्हें संभल संभल कर खेलना होगा। फिर से गैप में खेल दिया शॉट, क्या लगता है चार रन जाएंगे? नहीं दोस्तों, फील्डर के हाथ में गेंद। अब इकसठ गेंदों पर दोस्तों छियासी रन इन्हें चाहिए अभी।
देखते हैं कहाँ कैसे संभल संभल कर। और दोस्तों अठहत्तर रन आठ विकेटें और ये बेहतरीन शॉट भुवनेश्वर कुमार का, लेकिन एक रन से संतुष्ट रहना पड़ेगा क्योंकि गेंद गई है सीधा फील्डर के हाथ में। 79 रन दोस्तों इसी के साथ चहल दो बॉलों पे छः रन, आते ही पहली गेंद पे चार रन मारे थे इन्होंने। और ये अगली गेंद और एक और सिंगल, इसके साथ हुए दोस्तों स्कोर बोर्ड पे 80 रन हो चुके हैं। करंट रन रेट इनका चलता हुआ 7.74, रिक्वायर्ड है 8.48। और ये उठा के मारा है शॉट और क्या लगता है बिल्कुल दोस्तों छह रन के लिए जाता हुआ शॉट। और ये बहुत ही बढ़िया शॉट देखने को मिला दोस्तों। और ये साथ में एक नो बॉल भी मिली है और ये फ्री हिट भी इन्हें मिली है गिफ्ट में। बहुत ही बढ़िया दोस्तों शॉट मारा है भुवनेश्वर कुमार ने ये छह रन के लिए। क्या लगता है फ्री हिट का फायदा उठा पाएंगे? और उठा के मारा नहीं दोस्तों, फ्री हिट का कोई फायदा नहीं उठा पाए। इसके साथ हो चुके हैं इंडिया के 87 रन हो चुके हैं। और ये कराई ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज ने गेंद, ओ दोस्तों बच गए, बाल बाल बचे, फील्डर के सिर के ऊपर से निकल गए, नहीं तो अभी भुवनेश्वर कुमार को भी वापस जाना पड़ता, पर चलो विकेट बच गई। तो यहाँ पर हो चुके हैं अब इंडियाई टीम के 90 रन हो चुके हैं दोस्तों, तीन रन इन्होंने भाग के लिए। और ये कराई गेंद और ये हल्के हाथों से खेल दिया बल्लेबाज ने और इसके साथ हुए 91 रन, इक्यानवे रन दोस्तों हो चुके हैं, 94 हो चुके हैं। भुवनेश्वर कुमार सात बॉलों पे 15 रन, चाहल चार बॉलों पे आठ रन। दोस्तों रन रेट तो तकरीबन सही चल रहा है, पर विकेट बचा के रखना इस समय बहुत ज़रूरी है। लास्ट बारह बॉलों पे छब्बीस रन हो चुके हैं, जिसमें इंडिया को एक विकेट भी देनी पड़ी जो अय्यर के रूप में गई थी। और ये कराई गेंद और ये क्या लगता है दोस्तों बच पाएंगे? ओ बाल बाल बचे यहाँ पर बल्लेबाज। ये रिस्की रन था दोस्तों, इन्हें रन लेना नहीं चाहिए था, पर फिर भी चलो एक रन और जुड़ता हुआ 97 हुए इसके। और ये उठा के खेल दिया है शॉट, ओ बच गए। और यहाँ पर एक और सिंगल, 98 रन। तो दोस्तों यहाँ पर इंडिया 100 रन के करीब पहुँचने वाली है। बारहवां ओवर चलता रहा, बारह बॉलों पे 26 रन बना चुके हैं और एक और हल्के हाथों से शॉट खेल दिया। 99 रन क्या दूसरे रन के लिए जाएंगे? नहीं दोस्तों बिल्कुल नहीं, दूसरा रन बिल्कुल रिस्की हो जाएगा और विकेट हमारे पास बिल्कुल नहीं है इस समय गंवाने के लिए। 99 रन इंडिया संभल संभल कर खेलते हुए इस समय। और ये उठा के मारा है शॉट, क्या लगता है? ओ दोस्तों एक छह रन, बेहतरीन शॉट और यहाँ बाल बाल बचे भी और एक छह रन भी है दोस्तों। ये रिप्ले तो देखना बनता है दोबारा से। ये कराई गेंदबाज ने गेंद और ये बैट्समैन ने मारा स्वीप शॉट और यहाँ पर चेक किया जाएगा कितना थोड़ी सी दूर रहेगी दोस्तों, नहीं तो अभी चहल को वापस जाना पड़ता। तो अभी दोनों बल्लेबाज एक एक बारी बाल बाल बचे गए, तो जिसके इंडिया के लिए वैसे खुशखबरी है दोस्तों। 105 रन हो चुके हैं, 100 रन के लिए 100 रन क्रॉस करके अब आगे निकल चुकी है और दोनों बैट्समैन बहुत ही संभल कर खेलते हुए और स्कोर बोर्ड को आगे लेके जाते हुए।
तो दोस्तों अभी भी कहीं ना कहीं उम्मीद दिखाई दे रही है इंडिया की टीम के जीतने की। इनके लिए इन दोनों बल्लेबाजों का एंड तक टिके रहना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, तभी ये इंडिया ये मैच अपने मुट्ठी में कर पाएगी। भुवनेश्वर कुमार बैटिंग करते हुए दस गेंद पे उन्नीस रन और ये आगे बढ़े और दोस्तों बाल बाल बचे, कोई रन नहीं आया। एक सौ नौ रन दोस्तों हो चुके हैं आठ विकेट के नुकसान पर और ये हल्के हाथों से फिर से खेल दिया है भुवनेश्वर कुमार ने और गेंद गई है सीधा फील्डर के हाथ में और एक रन और इसके साथ हुए इंडिया के 110 रन। चहल कर रहे हैं अब बैटिंग और ये क्राइस्ट स्टार्क ने गेंद और ये बल्लेबाज ने गैप में खेल दिया है चार रन के लिए जाता हुआ बेहतरीन शॉट और बहुत ही बढ़िया गैप ढूंढ के मारा है चहल ने शॉट को और इन्हें मिलेंगे एक और चार रन। इसी के साथ इंडिया का स्कोर बोर्ड बढ़ता हुआ और इसी के साथ जीतने की उम्मीदें भी अब इंडिया की टीम की बढ़ रही है। भुवनेश्वर कुमार तेईस रन, चहल बीस रन और काफ़ी संभल संभल कर खेलते हुए और एक पार्टनरशिप बनती हुई दोस्तों, जो अभी तक हमें इंडिया टीम में देखने को मिली नहीं थी। इन दोनों गेंदबाज प्लेयर ने एक अच्छी पार्टनरशिप लगाई है अभी तक। स्टेजिक टाइम आउट का इशारा दोस्तों, 114 रन और उठा के मारा और बॉल दिखाई नहीं दी दोस्तों और ये बॉल होगी डॉट बॉल। अड़तालीस बॉल अड़तालीस रन चाहिए, लास्ट पंद्रह बॉल पे चौबीस रन आए हैं और ये कराई ऑस्ट्रेलियाई गेंद गेंदबाज ने गेंद और ये बॉल गई है सीधा फील्डर के हाथ में और एक रन से संतुष्ट रहना पड़ेगा और ये एक रन। और यहाँ पर हुए दोस्तों इंडिया के 115 रन। करंट रन रेट इनका 8.63, रिक्वायर्ड 7.05। तो दोस्तों रन रेट तो बिल्कुल संभल बढ़िया चलता हुआ, तो बस अब इंडिया की टीम को संभल कर ही ऐसे खेलते रहना होगा तो मैच आसानी से इंडिया की टीम जीत सकती है। पर दोस्तों क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है। और यहाँ पर हुई ऑस्ट्रेलिया इंडियन टीम की 50 रन की पार्टनरशिप, पाँच तीस गेंदों में तेज पार्टनरशिप बनाई है काफ़ी। और ऐसे समय पे दोस्तों पार्टनरशिप लगी है जबकि इंडिया की टीम को बहुत ज़रूरत थी और इन दोनों बल्लेबाज ने अपनी जिम्मेदारी संभालते हुए बैटिंग करी है। और 22 बॉल पे 27 रन आ चुके हैं और ये उठा के खेल दिया दोस्तों, ये क्या अभी हम दोस्तों तारीफ ही कर रहे थे और इसी के साथ भुवनेश्वर कुमार भी आउट और ये खतरे की घंटी बजते हुए दोस्तों काफ़ी अच्छी पार्टनरशिप लग रही थी, लग रहा था कि मैच को एंड तक ले जाएंगे लेकिन नहीं दोस्तों ये आउट हो गए बल्लेबाज। अब बुमराह बैटिंग करने आए हैं और आखिरी विकेट है दोस्तों, अब आर पार वाला खेल है और ये उठा के मारा है शॉट चहल ने गैप में, विकेट बेशक उड़ गया लेकिन चहल ने अपना हमला अभी भी बोला हुआ है दोस्तों, उठा उठा के खेल रहे चहल इस समय चार रन के लिए जाता हुआ बेहतरीन शॉट। 140 रन हो चुके हैं, लास्ट पंद्रह बॉल में बीस रन आए और ये एक और उठा के मार, ओ बाल बाल बचे दोस्तों। और ये क्या लगता है चार रन निकलेंगे, चार नहीं भी निकलेंगे तो मेरे ख्याल से तीन रन तो ले ही लेंगे। बिल्कुल दोस्तों तीन रन इन्होंने ले लिए हैं। अब उन्नीस अठारह गेंदे उन्नीस रन शेष बचे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करनी होगी कि बुमराह इस समय संभल संभल कर खेले और साथ दे चहल का, ताकि इस मैच को जीता जा सके।
ऑस्ट्रेलिया को जीतने के लिए एक विकेट चाहिए और इंडिया को जीतने के लिए संभल कर खेलना होगा। सिर्फ संभल कर खेलना होगा तो मैच आराम से अपने मुट्ठी में। और ये कराई गेंद और ये हल्के हाथों से खेल दिया है एक रन के लिए। और यहाँ पर हुए दोस्तों इंडिया के 144 रन। दोस्तों अब यहाँ पर हो चुके हैं इंडिया टीम के 144 रन, नौ विकेट के नुकसान पर। और ये कराई गेंद वाले गेंद और ये बैट्समैन ने फिर से हल्के हाथों से खेल लिया और काफ़ी बच बच के खेलते हुए। इस समय दोस्तों शॉट उठा के मारने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ विकेट बचा के खेलना ज़रूरी है, क्योंकि रिस्क लेने के लिए हमारे पास विकेटें ख़त्म है, क्योंकि विकेट उड़ी तो मैच दोस्तों वो बात आ जाती है, नज़र हटी दुर्घटना घटी वाला कार्य हो जाएगा अगर उठा के खेला तो। लेकिन संभाल संभाल कर खेलते हुए नीट चौदह रन फ्रॉम फोर्टीन बॉल्स, चौदह रन चाहिए दोस्तों, चौदह बॉलें शेष बची है। और ये बुमराह ने हल्के हाथों से खेल दिया एक रन के लिए और ये दूसरे रन के लिए भी दौड़िए, क्या दो रन हो जाएंगे पूरे? बिल्कुल दोस्तों, बड़े आराम से दो रन पूरे करते हुए इसी के साथ इंडिया के डेढ़ सौ रन कंप्लीट हुए। और ये कराई गेंद और ये बहुत ही बढ़िया शॉट दोस्तों, एक और गैप में और फिर से दो रन के लिए भागेंगे, बिल्कुल भागेंगे दोस्तों। और इसी के साथ इंडिया के हुए एक सौ बावन रन हो चुके हैं, दस रन शेष बचे हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। नीचे कुछ कमेंट बॉक्स में कुछ कमेंट करना चाहो तो कमेंट भी जरूर कर देना। तो दोस्तों मैच इस समय पूरा फंसा हुआ है और ये दो रन के लिए भाग लिए दोस्तों, ग्यारह गेंदे और आठ रन शेष बचे हैं। तो दोस्तों बॉलों की तो हमारे पास कोई कमी नहीं है, हमारे पास कमी रहेगी तो सिर्फ विकेटों की, लेकिन अगर संभल कर खेलते रहे तो मैच अपने हाथ में है। और चहल एक से उससे जिम्मेदारी संभाल कर खेलते हैं और बुमराह भी उस समय इस समय पूरा साथ दे रहे हैं। एक सौ पचवंजा रन दोस्तों हो चुके हैं और बुमराह बैटिंग भी, और ये कराई गेंद और ये हल्के हाथों से फिर से खेल दिया और आराम आराम से इंडिया जीत के करीब पहुंचती हुई, एक एक रन लेती हुई। दोस्तों बूंद बूंद से सागर भरता है, बस वही काम करना भी है इंडिया की टीम को। छः रन चाहिए, नौ गेंदें शेष है और ये कराई गेंद और इसे फिर से खेल दिया गैप में और इंडिया आराम आराम से भागती है और ये दूसरे रन के लिए भाग लिया दोस्तों। ये रिस्की रन था पर फिर भी पूरा हुआ, वैसे लेना नहीं चाहिए था इन्हें ये रिस्की रन, फिर भी पूरा हुआ। तो दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया प्लेयर उन्हें बॉर्नविटा पिलाते हुए किसी तरह रोकने का प्रयास किया जाएगा। और यहाँ चहल के चौवालीस रन हो चुके हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण रन है और चहल पे ही सबकी निगाहें है इस समय। और ये क्या बात है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया शॉट और एक और दो रन आते हुए। तो दोस्तों दो रन चाहिए बस अब इंडिया की टीम को और ऑस्ट्रेलिया को चाहिए एक विकेट। तो ये मैच देखते हैं अब किसके हिस्से में जाता है।
क्या उठा के खेलेंगे चहल के आराम से खेलेंगे? नहीं दोस्तों, बहुत ही समझदारी वाला शॉट मारा है चहल ने और ये दूसरे रन के लिए भी दौड़ लिए। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने ये संघर्ष भरा हुआ मैच जो था बड़े मतलब आखिरी में जाके अपने नाम कर लिया।
है लगा हुआ जो लिखता हर बात पे मिलूंगा मैं मरा हुआ नशेड़ियों के साथ में उस रात में मौजूद था जो तेरा है वजूद बेटे नाचते हैं तेरे जैसे लड़के मेरी।